हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज मैं आपका MOCK TEST-6 लेने वाला हूँ और आपका ये जो MOCK TEST नंबर 6 जो है वो मैं ले रहा हूँ आपका आसाम पुलिस सीक्वेंस से मैं ले रहा हूँ। ये वाला आसाम पुलिस 2019 का जो एग्ज़ाम हुआ था उससे मैं लिया हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बहुत क्वेश्चन आपका रिपीट मोड में मिलेगा क्योंकि वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से कुछ क्वेश्चन रिपीट होता है, तो हमने आपको रिपीटेड मोड वाला क्वेश्चन भी लिया है। तो पहले आप क्वेश्चन 1 से लेकर 20 मार्क करके रखिए, हम आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे, फिर उसके बाद आप अपना आंसर लिखेंगे, हम आपको आंसर प्रोवाइड कराएंगे और आप अपना आंसर क्रॉस चेक करके देखेंगे। और हम ये चीज़ आपको बोलना चाहते थे कि हमारा maths का और reasoning का रेगुलर क्रैश कोर्स चल रहा है यूट्यूब में, तो अगर आपने नहीं देखा तो आप वहाँ पे जाके प्लेलिस्ट में जाके आप पूरा कवर अप कर सकते हैं। और अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए, तो MOCK TEST का तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए सर हम स्टार्ट करते हैं। आपका first question, Sarthebari is famous for making. Answer is your bell metal utensils. Sarthebari मतलब ये देखिए बेरी से बॉल मिल रहा है, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि कोई एक बेरी वर्ड है जो बेल बनाने में हेल्प कर रहा है आपको। तो बेरी मतलब बेरी जो होता है ना वो बॉल का जो आउटर कवर होता है आपका, तो उससे बेल मेटल यूटेंसिल्स वगैरह, यूटेंसिल्स वगैरह बन रहा है आपका। तो question number 3, what is the current population of Assam according to the census of 2011? Answer is your 3.12 crore. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा। हम असम में रहते हैं और अगर हमारा असम का पॉपुलेशन नहीं पता तो कैसे चलेगा सर बोलिए। तो ये वाला ऑप्शन है आपका 3.12। तो देखिए 1 2 3 तीनों आ गया, 1 2 3 आप ऐसे याद कर सकते हैं। तो चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। देखिए ये कल ही परसों का जो MOCK TEST लिया था, ये वाला परसों का MOCK TEST आप क्रॉस चेक करके देख लीजिए। हमने आपको शॉर्ट भी प्रोवाइड करा था, उम्मीद है आपको ये क्लियर हो गया होगा। Tamradhwaj was a king of which dynasty?
Answer is your Kachari. हमने कैसे शॉर्ट ट्रिक याद किया था? तुमरा कच्चा बादाम मत खाओ। तुमरा तमराध्वज से हमने बनाया था तुमरा, यहाँ से मैंने तो आप लोग, तुमरा मतलब आप लोग, और कचारी से हमने बनाया था कच्चा। तो हमने आपको बोला था ना शॉर्ट ट्रिक में कि आप सर आप कच्चा बादाम मत खाइए, आप लोग तुमरा कच्चा बादाम मत खाइए। तो Tamradhwaj was a king of which dynasty? Kachari. Sir फिर हम आगे बढ़ेंगे। In which year Mahatma Gandhi was born? Answer is your 1869। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना है। 1869 में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। हम आगे बढ़ेंगे। Gautam Buddha was born at, ये आप सबको पता होगा, ये answer is your A Lumbini. फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 7, who discovered tea in Assam? ये तो सर मतलब इससे आसान कुछ हो ही नहीं सकता है, आप सबको पता होगा। Answer is your Robert Bruce, 7 का बी। हमने ऐसे याद किया था, ब्रूसली जो है वो आसाम में आए थे शूटिंग करने के लिए और आसाम में देखा कि टी है तो बोला अरे यहाँ का टी तो बहुत अच्छा है। तो ब्रूसली आया, तो ब्रूसली तो आपको पता होगा ना, हॉलीवुड का एक्टर है, तो जो बहुत फास्ट एक्टिंग कर, मतलब, अ, ये वाला एक्शन मूवी करते हैं ब्रूसली। तो ब्रूसली आए थे आसाम उस मूवी शूट करने के लिए, लेकिन वो टी डिस्कवर कर गए। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 8, question number 8 में क्या बोल रहा है sir? What was the total area of Assam? ये आप सबको पता होगा। Answer is your 78438 kilometre square, 78438 square kilometre. Question number 9, in which year was Rabindranath Tagore awarded the Nobel Prize? Answer is your 1913, ये आप सबको पता होगा। चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 10, in which year Saraighat battle was fought? ये आप सबको पता है।
Answer is your C. हमने कैसे याद किया? सिक्सटीन, सिक्सटीन के बाद क्या होता है? सेवनटीन होता है, तो सिक्सटीन सेवनटीन, लेकिन बैटल ऑफ सरायघाट के लिए सेवनटीन उल्टा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? सिक्सटीन सेवेंटी वन। आप ऐसे याद कर सकते हैं। चलिए सर फिर हम आगे बढ़ेंगे। Quit India movement started in which year? अब ये पता नहीं कितना बार ये क्वेश्चन रिपीट किया गया, आप सबको पता होगा। हम आंसर इज योर 1942। हमने कैसे याद किया? क्विट, क्विट का मतलब होता है शांत, है ना, क्विट का मतलब होता है शांत हो जा। तो एक टीचर क्लास में बोल रहा है कि चुप हो जाओ, क्विट हो जाओ, नहीं तो दो चार लगा दूंगा, दो चार लगा दूंगा थप्पड़, दो चार थप्पड़ लगा दूंगा। तो 1924 तो हो नहीं सकता है, तो हमारा क्या हो जाएगा? चा-, 42 हो जाएगा, 24 के अलावा 42 हो जाएगा। चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। नामगोसा वाज रिटन बाय, हमने अभी तक छः MOCK TEST ले चुके हैं और छः MOCK TEST में शायद ये तीन बार हमने रिपीट कर चुके हैं, मतलब तीन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में रिपीट हुआ है। आप सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है नामगोसा। आंसर हो गया आपका ए, माधव देव। तो हमने ऐसे याद किया था, नाम पूछते पूछते देव बाबू पागल हो गए। नाम पूछते पूछते मतलब कोई एक देव बाबू है जो किसी का भी नाम पूछने लग जाता है कि भाई तेरा नाम क्या है, तेरा नाम क्या है। तो माधव देव, माधव एक ऐसा देव है, माधव जी क्या कर रहे हैं, माधव जी नाम पूछते पूछते पागल हो गए, को मैड हो गए। ये देखिए नाम पूछते पूछते मैड हो गए, ये मैड है। माधव से आपको एक वर्ड मिल रहा है मैड। तो नाम पूछते पूछते देव बाबू पागल हो गए। आप ऐसे याद रख सकते हैं। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे कि नाम गोसा, जैसे ही आपको नाम गोसा वर्ड दिख गया आपको नेम दिखेगा, और नेम पूछ, देव बाबू नेम पूछते पूछते मैड हो गए, मैड हो गए, पागल हो गए। तो चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Who was the first Ahom king? अरे सर ऐसा कोई नहीं होंगे जो इनका आंसर नहीं पता होगा। आंसर इज योर बी, थर्टीन का बी। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Swachh Bharat Abhiyan started from where? Modi ji का ये कॉन्सेप्ट है, आप सबको पता होगा।
Option is your A, Rajghat, जो न्यू दिल्ली में है सर, और हमारे पीएम सर ने इसको लॉन्च किया था, आप सबको पता होगा। फिर हम आगे बढ़ेंगे। द सिनोनिम ऑफ एब्सोल्यूट, ये तो आसान है। एब्सोल्युटली, कोई कुछ बोलता है तो हम बोलते हैं ना एब्सोल्युटली कर लूँगा मैं, तो completely. Answer is your B, complete होता है। एब्सोल्यूट का मतलब होता है, और एक होता है एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट का मतलब होता है वो पूरा ख़त्म हो जाना, उठ जाना, डिलीट हो जाना, ऐसा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। द एंटोनिम ऑफ ब्यूटीफुल, देखिए ब्यूटीफुल एक पॉजिटिव वर्ड है, ब्यूटीफुल हो गया एक पॉजिटिव वर्ड, वंडरफुल हो गया पॉजिटिव, ग्रेसफुल हो गया हमारा पॉजिटिव, अगली हो गया निगेटिव, मार्वेलस हो गया हमारा पॉजिटिव वर्ड। तो पॉजिटिव हमारा एंटोनिम पूछा तो ऑब्वियसली पॉजिटिव का एंट-, ए, मतलब अपोजिट वर्ड क्या, पॉजिटिव का अपोजिट क्या होगा, निगेटिव ही होगा। अब बोलेंगे पॉजिटिव निगेटिव क्या है। पॉजिटिव मतलब कोई चीज़ के बारे में अगर एक पॉजिटिव सेंस दे रहा है, मतलब आप अच्छे हो, आ, अच्छे लिखते हो, तो ये सब जो चीज़, you look pretty, you look handsome, you mannered well, you behave well, ऐसा जो वर्ड है ना ये पॉजिटिव सेंस देता है। अगली, दुष्टामी, पगलामी, है ना, ये सब क्या चीज़ बोलता है, निगेटिव वर्ड। तो अगर आपको पता भी नहीं है मीनिंग तो आप तब भी आप आंसर टिक कर सकते हैं। आंसर क्या हो जाएगा सर, एंटोनिम अगली। फिर हम आगे बढ़ेंगे। सेवनटीन देखिए, सेवनटीन क्या बोल रहा है, what is the opposite gender of lord. यह तो आपको याद ही करना पड़ेगा, लॉर्ड लेडी होता है। लॉर्ड का क्या होगा सर, लेडी। लॉर्ड का ऑपोजिट जेंडर होगा आपका लेडी। चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। What is the plural form of dish, ये आप सबको पता होगा सर। डिश का, डिश का प्लूरल फॉर्म क्या है? Answer is your dishes. Next question, what is the superlative of big? Again it's easy question. Answer is your biggest. Big, big, bigger, biggest.